वीवर्स इन शैतानी लोगों ने मरे हुए इंसानों को अर्थ पे वापस लाने का डोर ओपन कर दिया था। और अगर ऐसा हुआ तो अर्थ के सारे बेकसूर इंसान मारे जाएँगे। लेकिन एक नॉर्मल आदमी जो एक पुलिस ऑफिसर था, क्या उन शैतानों को रोक भी पाता है अपने डिटेक्टिव स्किल्स का यूज़ करके? इस बारे में तो जल्द से जल्द पता करना पड़ेगा। कहानी की शुरुआत में निक और बॉबी नाम के दो पुलिस ऑफिसर दिखाए जाते हैं, जो एक बहुत ही मोटे आदमी का पीछा कर रहे थे। लेकिन ये मोटा आदमी कोई इंसान नहीं, बल्कि हेल से भागा हुआ एक शैतान था। और उसके सामने जो भी चीज़ें आते जा रही थी, वो तो उन्हें पूरा डिस्ट्रॉय ही कर दे रहा था। मानो कि वो मोटा आदमी खुद की मल्टीवर्स दुनिया में घूम रहा होता है। निक और बॉबी तो सिर्फ़ उसे देखने के सिवा और कुछ भी नहीं कर पा रहे थे। लेकिन ये सारी चीज़ें कुछ ही दिन पहले होना स्टार्ट हुई थी, जब निक अपने गार्डन में सोने से भरा हुआ एक बैग ज़मीन के अंदर बड़ी चालाकी से दफना रहा था। दरअसल निक अपनी बहुत ही ब्यूटीफुल वाइफ जूलिया के साथ रहा करता था। दोनों ही साथ में बहुत ज़्यादा खुश होते हैं। यहाँ तक कि जूलिया निक को एक बहुत ही ईमानदार ऑफिसर मानती थी, लेकिन निक ने तो हाल ही में कुछ सोना चुराकर अपने गार्डन में दफना दिया था। पर निक को तो ये सारी बातें अंदर ही अंदर खाए जा रही थी, इसीलिए वो तुरंत अपने डिपार्टमेंट में पहुँच जाता है। निक तो वहाँ पर अपने दोस्त बॉबी से मिलता है। निक बॉबी से कह रहा था कि वो अपने हिस्से के सारे सोने सरेंडर करने के लिए तैयार है, लेकिन निक प्रॉमिस करता है कि वो इन सारी चीज़ों में बॉबी का नाम लेगा ही नहीं। दरअसल बॉबी और निक ने कुछ दिनों पहले सोना चुराकर एक दूसरे में बांट लिया था, लेकिन अब निक को तो ये सारी चीज़ें गलत लग रही थी। तभी उनके डिपार्टमेंट में खबर आती है कि उन्हें ड्रग माफिया के लोकेशन का पता चल गया है। इसीलिए अब निक और बॉबी अपने पूरे पुलिस फोर्स के साथ उस जगह पर जाने के लिए तुरंत निकल जाते हैं। वहाँ पहुँचने के बाद तो सभी लोगों ने अपनी छानबीन स्टार्ट कर दी थी, लेकिन जब बॉबी और निक एक फैक्ट्री में आते हैं तब बॉबी ने अचानक एक गन का यूज़ करके निक को गोली मार दी थी, क्योंकि बॉबी ये चाहता ही नहीं था कि निक किसी को भी सोने के बारे में बताए। और अब निक तो गोली लगने की वजह से नीचे जाकर गिर जाता है। कुछ देर बाद जब निक अपनी आँखें खोलता है तब उसके आसपास की सारी चीज़ें एकदम से रुक गई थी। देखने पर ऐसा लग रहा था कि निक किसी दूसरी दुनिया में पहुँच गया है। जब निक फैक्ट्री से बाहर निकलता है तब एक बहुत ही बड़े तूफ़ान ने निक को अपनी तरफ़ खींच लिया था। वो तो एक छोटे पत्थर की तरह सीधा आसमान में उड़ता हुआ चला जाता है। और अब निक पता नहीं कैसे तेज़ी से ट्रेवल करता हुआ माइल नाम की एक औरत के सामने चला जाता है। माइल निक को समझाती है कि उसके स्वर्ग या नर्क जाने का फैसला कुछ दिनों बाद होगा, क्योंकि पहले से ही उनके पास बहुत सारे केसेस पेंडिंग हैं। निक को तो लग रहा था कि वो किसी साइंस फिक्शन मूवी में आ गया है। माइल निक से कहती है कि जब तक उनका डिसीज़न फाइनल नहीं हो जाता, तब तक वो उनके आरआईपीडी डिपार्टमेंट में काम कर सकता है। दरअसल ये एक रेस्ट इन पीस डिपार्टमेंट थी, जिसमें कि सारे पुलिस ऑफिसर अर्थ पर जाकर उन शैतानी लोगों को पकड़ते थे जो हेल से भागकर इलीगली अर्थ पर रह रहे थे। निक को जब ये बात पता चलती है कि उसकी पोस्टिंग उसी के शहर में हुई है, तब वो तो इस डिपार्टमेंट में ज्वाइन होने के लिए तैयार हो गया था। माइल निक को उसके एक नए पार्टनर से मिलवाती है, जिसका नाम रॉय था, और रॉय इस मिशन में निक का साथ देगा उन शैतानी लोगों को पकड़ने के लिए। अब निक और रॉय सही सलामत अर्थ पर आ जाते हैं, पर निक जब रॉय के साथ अपने घर की तरफ़ निकलता है, तब वो ये देखकर एकदम से शॉक हो गया था कि जूलिया उसके फ्यूनरल पर रो रही थी।
निक तो तुरंत जूलिया को सब कुछ बताने के लिए उसके पास चले जाता है, लेकिन पता नहीं क्यों जूलिया निक को पहचान ही नहीं रही थी। वहाँ मौजूद सारे पुलिस ऑफिसर्स ने निक को पकड़कर दूर ढकेल दिया था। अब तो निक और भी ज्यादा फ्रस्ट्रेशन में आ जाता है। तब जाकर रॉय निक को सारी बातें अच्छे से समझाता है। दरअसल उन दोनों को जब वापस से अर्थ पर भेजा गया था तब उन दोनों की रियल आइडेंटिटी चेंज कर दी गई थी। जैसे रॉय को एक बहुत ही ब्यूटीफुल औरत में कन्वर्ट कर दिया गया था और निक को एक बहुत ही बूढ़े चाइनीज आदमी में। मतलब कि अगर कोई भी दूसरा इंसान उन दोनों को देखेगा तो वो उनके दूसरे अवतार में ही दिखाई देंगे। निक को आरआईपीडी के ये सारे रूल पता चलने के बाद वो दोनों निकल पड़ते हैं अपने मिशन के लिए। रास्ते में रॉय निक को उन सारे शैतानों के बारे में बता रहा था जिन्हें कि डेडोस कहा जाता था। रॉय उन सभी डेडोस की एक बात बताता है कि वो जहाँ भी जाते हैं अपनी नेगेटिव एनर्जी साथ लेकर जाते हैं और उनकी ये एनर्जीज का इफेक्ट आसपास की जगहों पर पड़ता है, जैसे कि तबाही होना और चारों तरफ काला पड़ जाना। डेडोस की इन्हीं क्लू को फॉलो करते करते रॉय और निक स्टैन नाम के एक आदमी के पास पहुंच जाते हैं। वो दोनों तो स्टैन से पूछताछ करते ही जा रहे थे, लेकिन कुछ देर बाद वो आदमी अपने असली फॉर्म में आ जाता है जो कि एक बहुत ही खतरनाक डैडो था। निक तो उस भयानक डैडो को गिरफ्तार करने चला भी गया था, पर उसे इस बारे में क्या पता था कि ये काफी नहीं होगा उन्हें हराने के लिए। तभी वो डैडो निक और रॉय पर हमला कर देता है। उस डैडो ने तो खुद को बचाने के लिए अपना एक हाथ तोड़ दिया था, जिससे कि उस डैडो को एक मौका मिला और वो तो वहाँ से तुरंत भागने लगा। उस डैडो के पास बहुत सारे सोने थे जिसे कि वो लगातार अपने मुंह के अंदर डालते जा रहा था, पर अब निक ने उसी डैडो का कटा हुआ हाथ यूज करके उसके सर पर वार कर दिया था, जिससे कि उस खतरनाक डैडो ने मुंह में डाला हुआ सारा गोल्ड बाहर निकाल देता है। निक तो उन सारे सोने को देखकर एकदम से चौंक गया था, क्योंकि ये वही टाइप के सोने थे जो उसने और बॉबी ने मिलकर चुराए थे। निक तो ये सारी बातें सोच ही रहा होता है, तभी वो डैडो उठकर उस पर वार करने चला आ गया था, पर thank God वहाँ पर रॉय मौजूद था। उसने तो अपनी गन की मदद से उस खतरनाक डैडो को मार दिया था, यानी कि उन दोनों ने मिलकर अपना पहला मिशन कंप्लीट किया था। रॉय निक के पास आकर उसे बच्चा बोलता है क्योंकि उसने अपने पहले दिन पर इतना अच्छा परफॉर्म नहीं किया। यहाँ पर निक का दिमाग पहले से ही खराब था, ऊपर से रॉय उसे परेशान कर रहा था, इसीलिए अब निक ने गुस्से में आकर रॉय को ही उठाकर फेंक दिया था। रॉय तो उड़ता हुआ एक बस के नीचे चला जाता है, पर वो मरता नहीं क्योंकि आरआईपीडी के सारे लोग पहले से ही मर चुके हैं। पर इसके बाद निक रॉय को शांति से समझाता है कि उन्हें इस गोल्ड के बारे में और भी जानकारी इकट्ठा करनी पड़ेगी, क्योंकि इन सोनों के बारे में जानकर उन्हें एक बहुत ही बड़े प्लान के बारे में पता चल सकता था। क्योंकि आपने जरूर नोटिस किया होगा कि वो डैडो सोने को चुरा नहीं रहा था, बल्कि उसे प्रोटेक्ट कर रहा था, यानी कि जरूर दाल में कुछ काला है। अब रॉय निक को लेकर अपने एक खबरी के पास चले जाता है जिसका नाम एलेक्स था, लेकिन रॉय के पूछने पर एलेक्स उसकी कोई भी बातों का जवाब देता ही नहीं, इसीलिए अब उन दोनों ने एलेक्स पर नजर रखना स्टार्ट कर दिया था। एक दिन निक और रॉय ने एलेक्स को बॉबी के साथ देख लिया था। एलेक्स तो चोरी छुपे बॉबी को सोने का टुकड़ा दे रहा था, यानी कि अब बॉबी का भी इस केस से कुछ न कुछ तो रिलेशन है। अब इन सारी अलग अलग चीजों को देखते हुए रॉय को भी इस केस में इंटरेस्ट आने लगा था।
इसीलिए वो दोनों लगातार बॉबी का पीछा करते रहते हैं। पर अब बॉबी तो निक के घर पर चला गया था। जब रॉय और निक वहाँ पर पहुँचते हैं, तब बॉबी ने बगीचे में से वही सोना बाहर निकाल लिया था, जिसे निक ने कुछ टाइम पहले छुपाया था। निक की वाइफ जूलिया को जब ये पता चलता है कि निक ने ये सारे सोने चुराए थे, तब वो काफ़ी उदास हो जाती है। यहाँ रॉय समझने लगा था कि निक ही इस केस का मास्टरमाइंड है और वो तुरंत निक के ऊपर गन पॉइंट कर देता है। लेकिन अब निक का दिमाग एकदम से खराब हो चुका था और वो तो बिना कुछ सोचे रॉय को लगातार मारते जाता है। निक रॉय से बोल रहा था कि भले ही उसने गोल्ड चुराए थे, पर वो सिर्फ़ उन्हें बेचकर पैसे कमाना चाहता था, ना कि डेडोस के लिए कोई काम। निक से इतनी मार खाने के बाद तो रॉय सब कुछ समझ गया होगा। इसीलिए अब वो दोनों अपना मिशन कंटिन्यू करते हैं और बॉबी पर लगातार नज़र रखते रहते हैं। वो दोनों अब एक एयरपोर्ट पर आ गए थे, जहाँ पर बॉबी एक बहुत ही बड़े बिजनेसमैन से मिल रहा था। उन दोनों ने आपस में कुछ बातें की और फिर बॉबी वहाँ से चला गया। लेकिन रॉय और निक ने उस बिजनेसमैन को अपने गन पॉइंट पर लेकर उसे एक सुनसान रूम में लेकर आ गए। इसके बाद वो दोनों उस आदमी से पूछताछ कर रहे थे कि वो बॉबी को आखिर कैसे जानता है। वो आदमी कुछ जवाब तो नहीं देता, पर उसकी ये क्रीपी स्माइल बहुत ही ज़्यादा खतरनाक चीज़ें होने की चेतावनी थी। तभी अगले ही मोमेंट में वो आदमी एक डैडो में कन्वर्ट होने लगता है, जो कि वही मोटा आदमी था जिसे कि हमने कहानी की शुरुआत में देखा था। वो मोटा आदमी तो सूटकेस लेकर वहाँ से भागने लगता है। निक और रॉय एज यूजुअल उसका पीछा कर रहे थे। वो मोटा डेडो सिटी में चारों तरफ़ घूम के तबाही मचाते जा रहा था। सच में अगर इसको रोका नहीं गया ना, तब बहुत ही ज़्यादा नुकसान हो जाएगा। लेकिन अब निक और रॉय ने कैसे भी करके उस मोटे आदमी से सूटकेस ले लिया था। इसके बाद वो दोनों सूटकेस लेकर माइल के पास आ जाते हैं। माइल तो उन दोनों पर बहुत ही ज़्यादा गुस्सा हो रही थी, क्योंकि उन दोनों की वजह से एक डेडो दुनिया के सामने आ गया था। सभी न्यूज़ चैनल्स पर उसकी न्यूज़ चल रही थी। इन सभी चीज़ों में उन्हें एक और बात पता चलती है कि वो सारे डेडो सोने के जिन टुकड़ों को प्रोटेक्ट कर रहे थे, वो दरअसल एक प्राचीन हथियार है, जिसे कि मिलाकर बनाया जाता है। और इस डिवाइस का यूज़ करके उस खतरनाक पोर्टल को ओपन किया जा सकता था, जिससे कि मरे हुए इंसान वापस से अर्थ पर आ सकते थे। इसीलिए वो सारे डेडो सोने के टुकड़ों को जमा कर रहे थे। लेकिन इतनी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन देने के बदले माइल ने निक और रॉय को सस्पेंड कर दिया था और अब तो शायद से वो उन दोनों को नर्क में ही भेजेगी। अर्थ पर आने के बाद निक अपनी वाइफ जूलिया को भागते हुए देखता है, पर इस बार वो उसके काफ़ी पास जाकर उससे बड़ी फीलिंग के साथ टच करता है। जूलिया तो एक मोमेंट के लिए उसके बातों में आ गई थी, पर तभी उसे एहसास होता है कि ये एक बूढ़ा आदमी है, इसीलिए जूलिया वहाँ से चली जाती है। रॉय भी दूर बैठा निक की इन सारी चीज़ों को देख रहा था, पर वो निक को मूव ऑन करने की सलाह देता है, क्योंकि वो वापस से ज़िंदा नहीं हो सकता था ना। इसके बाद वो दोनों मिलकर ये डिसाइड करते हैं कि वो कैसे भी करके उन सारे डेडोस को रोकेंगे उनके प्लान में कामयाब होने के लिए। निक को शक था कि बॉबी भी एक डेडो है, लेकिन उसके पास तो कोई भी नेगेटिव एनर्जीज नहीं थी। तब रॉय बताता है कि शायद से वो एक ऐसी चीज़ का यूज़ करता होगा जिससे बॉबी की नेगेटिव एनर्जीज दिखती नहीं होंगी। और अब निक को याद आता है कि बॉबी अपने हाथों में एक ब्रेसलेट पहना हुआ होता था। यहाँ पर बॉबी रेस्टोरेंट में एक दूसरे डेडो के पास आता है, जिसने उसे एक अजीब तरीके का डिवाइस दिया था।
और बॉबी कह रहा था कि वो अपने प्लान में जल्द ही कामयाब हो जाएंगे। अब जूलिया बॉबी को कॉल करती है। जूलिया ने तो बॉबी को उस चाइनीज बूढ़े आदमी के बारे में बता दिया था जिसने उसे एकदम निक की तरह टच किया था। ये सारी बातें सुनकर बॉबी समझ जाता है कि निक आरआईपीडी डिपार्टमेंट में ज्वाइन होकर अर्थ पर वापस आ गया है। वहीं दूसरी तरफ रॉय और निक बॉबी के घर पर आ जाते हैं। निक ने तो डायरेक्टली बॉबी पर गन पॉइंट कर दिया था और अब निक उसे अपना वो ब्रेसलेट निकालने के लिए कहता है। बॉबी ने जब उस ब्रेसलेट को निकाला तब उसकी असली नेगेटिव एनर्जीज दिखना स्टार्ट हो गई, जिसने उस घर को पूरी तरीके से डिस्ट्रॉय कर दिया था। अब निक को ये बात कंफर्म हो गई थी कि बॉबी भी एक डेडो है, इसीलिए वो दोनों बॉबी को पकड़कर आरआईपीडी डिपार्टमेंट में लेकर जाने लगते हैं। पर सोचने की बात ये थी कि बॉबी भी बड़ी आसानी से मान गया था उनके साथ जाने के लिए। अब वो तीनों आरआईपीडी डिपार्टमेंट में पहुंच जाते हैं, जहां पर और भी बहुत सारे डेडोस थे जो अपनी अपनी सजा काटने के लिए वहां पर आए थे। पर ये सारी चीजें तो बॉबी का एक प्लान था, क्योंकि उसे कैसे भी करके डिपार्टमेंट में मौजूद सोने के बाकी टुकड़ों को हासिल करना था। इसीलिए जब एविडेंस बॉक्स खोला जाता है तभी बॉबी ने अपना वो डिवाइस एक्टिवेट कर लिया था जिसे कि उसने एक दिन पहले दूसरे डेडो को दिया था। उस डिवाइस के ओपन होते ही वो सारे लोग एक जगह पर रुक जाते हैं। और अब होना क्या था, बॉबी ने अपने बाकी साथियों के साथ मिलकर वहाँ के सारे सोने को चुरा लिया था और जल्द से जल्द वहाँ से नौ दो ग्यारह हो रहा था। रॉय ने गोली मारकर उस डिवाइस को डिस्ट्रॉय कर दिया था, लेकिन अब बहुत ही देर हो चुकी थी। बॉबी अपने सारे दोस्तों को लेकर अर्थ पर निकल गया था और अब धीरे धीरे करके वो सारे डेडोस अर्थ पर फैल जाते हैं। बॉबी तुरंत उस मोटे डेडो को कॉल करता है जिससे कि वो सब अपना अगला प्लान चालू कर सकें। उन डेडोज ने सारे सोने के टुकड़ों को एक साथ जमा करके डिवाइस बनाना स्टार्ट कर दिया था। वहीं निक और रॉय आरआईपीडी डिपार्टमेंट के सारे ऑफिसर्स के साथ वहां पर आ गए थे और अब सारे ऑफिसर्स और डेडोज के बीच एक जबरदस्त फाइट होना स्टार्ट हो जाती है। निक और रॉय सभी के साथ मिलकर उन पर गोलियां चला रहे थे, पर डेडोज तो हार मानने का नाम ही नहीं लेते हैं। वो तो उल्टा उन लोगों के ऊपर पलटवार करते हैं। अभी अचानक से आसमान में एक बहुत ही बड़ा बाउंडर बनने लगा था। इस वजह से निक और रॉय समझ गए थे कि बॉबी उन्हें कहां पर मिलेगा। वो दोनों साथ में एक टीम की तरह उनका सामना करते हुए निकल पड़ते हैं, पर वहां तक पहुंचने के लिए उन्हें उस मोटे डेडो और बाकी आदमियों से सामना करना पड़ेगा। चारों तरफ एकदम से तबाही का माहौल हो गया था। यहाँ बॉबी ने अपने आदमियों से बोलकर जूलिया को बुला लिया था। दरअसल उस डिवाइस को ऑन करने के लिए किसी इंसान के खून की जरूरत थी और इसीलिए बॉबी जूलिया की बलि देना चाहता था। तभी बॉबी को जूलिया का असली चेहरा दिखाई देता है, जो कि एक डार्क एनर्जी वाले डेडो में कन्वर्ट हो रहा था। वहीं दूसरी तरफ निक और रॉय उस मोटे से डेडो और उनके आदमियों से लड़ाई कर रहे थे, पर अब वो किसी भी कीमत में हार नहीं मानने वाले। यहाँ बॉबी जूलिया की बलि देने ही वाला था, तभी एकदम सही टाइम पर निक और रॉय वहाँ पर पहुंच जाते हैं। उन दोनों ने तो लगातार सभी पर वार करना स्टार्ट कर दिया था।
पर बॉबी भी ज्यादा टाइम वेस्ट नहीं करता है। उसने तुरंत ही एक लोहे के रॉड से जूलिया के बॉडी के आर पार कर दिया था, जिसकी वजह से जूलिया बहुत ही ज्यादा घायल हो चुकी थी। यहाँ रॉय और निक अपनी अपनी गन्स का यूज करके उन सभी डेडोस को मारते जा रहे थे, पर उन सभी की क्वांटिटी काफी ज्यादा थी। पर अब उस डिवाइस ने तो जूलिया का पूरा ब्लड एब्जॉर्ब करना स्टार्ट कर दिया था, जिससे कि वो डिवाइस एकदम से एक्टिवेट हो जाता है और अब आसमान की तरफ फायर करते हुए उसने हेल का दरवाजा खोल दिया था, जिसमें से मरे हुए लोग लगातार बाहर निकल रहे थे। रॉय तो तुरंत उस डिवाइस को बंद करने आ जाता है, पर वो इतनी ज्यादा भारी थी कि वो उसे बंद नहीं कर पा रहा था। वहीं निक बॉबी के साथ लगातार फाइट करते रहता है। ऑब्वियसली बॉबी निक पर भारी पड़ रहा था। तभी रॉय ने एक रस्सी की मदद से उस डिवाइस के ऊपर एक छोटे ट्रक को गिरा दिया था, जिससे कि वो डिवाइस पूरी तरीके से डिस्ट्रॉय हो जाता है। इस वजह से बॉबी का ध्यान एकदम से भटक गया था, पर निक इस मौके को कैसे छोड़ता, इसीलिए उसने सही टाइम पर बॉबी को गोली मार दी थी। और अब सारी जगह वैसे ही एकदम रुक गई थी। निक तुरंत जूलिया के पास आ जाता है जो मरने ही वाली थी। वहाँ की पूरी जगह एक बार फिर से वैसे ही रुक जाती है जैसा कि फर्स्ट टाइम निक के साथ हुआ था। जूलिया तो अब निक की असली फॉर्म को देख पा रही थी। वो दोनों तो इतने टाइम बाद मिलकर काफी खुश रहते हैं, पर जूलिया तो अपनी आखिरी सांसें ले रही थी। निक बहुत ही ज्यादा दुखी हो जाता है कि वो इस तरीके से मर नहीं सकती, लेकिन ये सारी चीजें तो उनके किस्मत में लिखा हुआ था। अब जूलिया के मरने के बाद उसे आरआईपीडी डिपार्टमेंट पे लाया जाता है। माइल्ड तो उसके हॉस्पिटल में देखरेख करती है और निक को भरोसा दिलाती है कि वो ठीक हो जाएगी। इन सारी चीजों के बाद निक और रॉय को वापस से आरआईपीडी डिपार्टमेंट में शामिल कर लिया जाता है, पर निक ने तो अपनी पहचान वापस से चेंज करा ली थी एक टीनेज लड़की में। और इसी के साथ हमारी ये कहानी यहीं पर खत्म हो जाती है। सो व्यूअर्स, आपको ये कहानी कैसी लगी प्लीज कमेंट सेक्शन में बता दो, और अगर आपको मेरा एक्सप्लेनेशन एक परसेंट भी अच्छा लगा होगा ना तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना, क्योंकि सच में इससे मुझे काफी ज्यादा मोटिवेशन मिलता है आपके लिए इसी तरीके के मजेदार स्टोरीज ढूंढ कर लाने के लिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, सी या।